जो भी डिसीजन हमको लेना है आगे लाइफ में तो क्या हम अपने दिल की सुने या दिमाग की सुने दोनों के अपने प्लस माइनस हैं तो हम क्या करेंगे हम यहाँ पर डिसकुशन करेंगे यानि एक तरह के डिबेट होगा आप दोनों में से कोई भी साइड ले सकते हो आप दिल की साइड में जा सकते हो दिमाग की साइड में दोनों के अपने प्लस माइनस हैं तो आप कुछ बोलोगे जो भी बोलना चाहते होंगे फिर दूसरे जो होंगे उनको उनी का जो हमको दिमाग की सुननी चाहिए क्योंकि जब हम दिल से डिसिजन लेते हैं तो हम एमोशनल जाते हैं तो वो बेसिकली लॉंग टर्म के लिए बेनिफिशल नहीं होता हुँ दिमाग की सुनते हैं तो फिर हम सारे प्लस नेगेटिव सब कुछ लाइक उनको गॉर करते हुए कि मतलब इमोशन में भै करके हमको डिसिजन नहीं लेना चाहिए जिस दिमाग लगा करके लोजिकली सोच करके फिर डिसिजन लेना चाहिए जिए Sir, हमें दिल की सुननी चाहिए क्योंकि आपको फिरी बदा चलेगा कि आप उस वर्क को फील करते हो या नहीं करते हो अगर आप ब्रेन से डिसिजन लोगे तो आपको ही है तो बदा चल जाए कि हाँ उस काम को आप कर सकते हो लेकिन आपको फिर बाद में अगर आपको उसमें या नहीं आपको आपको फील कर पा रहे हो तो वह सबसे ज़दा इंपोर्टन इसका उसमें मिल रहा है अपको जो भी बाइप्रोड़क्त सबसे ज़दा इंपोर्टन थे फिलिंग्स So what you are saying is, is, कि अगर हम अपने सिर्फ दिमाग की सुन कर कोई डिसिजन ले ते हैं तो हो सकता है हम वो डिजिजिन दो ले ले लें दिमाग बाई इस मतला हम financially successful भी हो जाए लेकिन हमको अच्छी feeling ना आए Sir, दिल की सुनेंगे तो दिल कभी इस तरफ जाता है, कभी इस तरफ जाता है तो हम confuse हो जाएंगे तो इसलिए दिमाग की सुननी चाहिए मैं मैं रचेक्ट और क्या रहु नहीं गर ची सुस्ति हैंद ही रही क्ले का वी यह इसन तो बढम के बना पजाना है यह सार इसा होता है दिल के किसमे नहीं होता है? यह सब बिल्कुर हाँ, खेक है मेरा मानना यह है कि आप अपने दिल की सुनो आज आज अपने प्रोफेशन इसलिए बनाना चाहते हैं क्योंकि उनको उसमें इंटरसों और इसलिए मैटर इसलिए पैसा कमाना इसलिए पैसे के लिए कोई प्रोफेशन नहीं हो जा है मैंने लॉच उस रहा है क्यों कि मुझे फ्रीड ना यह जाना है जो गलाथ हो उसके लिए लटना यह मुझे जो करूंगी उससे पैसा आयका जया उपने दिल से करूंगी ना तो कोई पैसा आने से रोक नहीं सकता मुझे बॉरिंग सर अगर हमें लाइफ में कुछ सीखना है कुछ आगे बढ़ना है तो हमें सीखना पड़ेगा and सीख हम अपने दिमाग से सकते हैं in order to grow we have to keep learning in life that's what I want to say स्र, स्याहिज सकते है, working is crazy जैसे की लिए वैपन फागल पन आप मेरे लिए सर भगवान से भी बढ़ करो सर मैं आप से मिल ना पाता अगर दिमाग की सुनता अभी जो अमारा इसक्षिशन हुआ है यह आप चाहते हो हम वीडियो में दिखाएं वो बिल्कुल सर क्युकि आपके घर वाले भी हो सकता है देख लेंगे तो इसलिए मैं आथ करके आया है कुछ अब आपका जरूर रखेंगे इसमें अड़ित नहीं काया है सर मैं उस लड़के के पॉइंट से बिल्कुल एगरी नहीं हुआ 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 है जिसने बोला कि मेरे घर वाले नहीं मान रहे थे आपका खड़ेंगे इंको भी माइक दो मेरे पैन्स के पॉइंट को और पस अब आपसे को अब आपको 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 जुँअद मिंधद आपको बिए घृट से पीलिंग थी किसंधीर से मिलना है तब ही तो तब है तो हाट आया नया पहले तो बाद मैंद आया कि मेंद से मिन माइं परइंट्स को मना आप ने लेकिन आपको लूंदर से मेर शुपाथ कि करना है मैं जुच गलन कर रही है सब अगर इनके पॉइंट से भी अगरी नहीं करती हूं इनने कहा करके मुझे लौ करने है अरे एक मिनिट एक मिनुट तो हर तरफ लड़ाई चगड़ा हो रहता है अब आप माइक छोड़ दो एक बर उनको माइक दिया जाए जिनसे वगरी नहीं करती है क्यों नहीं इनके पॉइंट से गृटी करते हैं फ्यून कि मुझे लौ करने मेरा दिल करता है इसलिए मैं का रही हूं तो सर अगर इनने लौ करने इनका दिल करता है उसे गरने का तो क्या पॉइंट था मैं इंजिनरिंग करने जा रही थी बट मेरा उस ताम पे चांसिंग भी चल रहा था बट आइल से इसमें डिशाट कि मैं रॉप करूंगी क्योंकि मुझे इसमें इंडरेस्ट है उस ताम पर मैं गेव गवप करा और मैं थूस करा आई तो तो यहाद आगया करेंगा दिमाग काम नि करेंगा तो नि दिल भी जवार थे अगर तो तूत पर दिल तूट जायेंगा तो नहीं हो गार भी तो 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 अगर दिमाग की पधे में हैं अब हल्दू tribute कि क्वेश्याय आप ऋड़र की जीधिर इनी कि पर्णकिन हटको अब यह क्व adalah इसे में अचछे को बखते ह वह बालत कि में अलेम दमने को अगर सथी मारतो यह तो वहादे है। मेरे बच्चे ने आपको करने हैं आपके थारी नहीं मुझे मोटिवेट किया था इस जीज के लिए मेरे बच्चे ने आपको तरह जो किसे पता है उमेरा बच्चा था लैट बोले एक बडिल बोख नगारे भना नगारे ऑफ नगारे विंग लादे बिना किसी लीगल पूरूफ के आप एक बोले भाले इन्सां पर आप आप नहीं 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 neighbors अधिल आपका ही जए जिस्छा ही नहीं होताओ मैंस्टार में समझ गया मेरकूई प्राप्सी नहीं होती है लाइफ में तुम मैं चाहती हो कि मैं राइफ में दूसरों करना चाहती हूँ तो लॉइस अगुट फिल फॉर में लेस्ट के बीग एंट फॉर बोथ देम अभी जितना भी ये इसकों डिसकुशन कहें, आर्गुमेंट कहें, डिबेट कहें, जो भी हुआ है उसमें आपने कोई चीज अब्ज़र्ब करी है क्या इस पूरे डिबेट में एक कन्फूजन नजर आ रहा है यहां पर आप यह मैंने क्यों किया क्योंकि प्राक्टिकली मैं आप लोग को कुछ समझाना चाहता था तो प्राक्टिकली अभी आपने क्या समझा इस सब के थूरू कि बहुत कन्फूजन है किसी ने दिल की साही ले ली, किसी ने दिमाग की ले ली, किसी ने दिल को आगे कर दिया, किसी ने दिमाग को आगे कर दिया क्या किसी ने भी, कभी भी, बैट करके अपने आप से सवाल पुछा है, कि दिल का मतलब क्या और दिमाग का मतलब क्या बीच बीच में आपने सुना होगा, बहुत लोगों ने बोला, दिल से सोचते हैं, क्या दिल सोचता है, या दिल धड़कता है, तो दिल की अवाज मतलब क्या, मन की अवाज, what is मन, what is मन, we are using too many words, but we don't know anything about it, समझ पा रहे हो, मन, मन मतलब क्या, और मन में, और दिमाग में, क्य मन, inner voice, मन, inner voice है, सारी voices inner ही तो होती है, outer voice कौंसी होती है, thought outer होता है क्या, क्या मेरे thoughts को आप देख पा रहे हो, so what do we mean by inner voice and outer voice, दिल मतलब क्या, दिमाग मतलब क्या, step by step देखो, दिल मतलब physical एक organ है, जिसको heart बोलते है, उसका काम क्या है, धड़कता है, और वहाँ से क्या होता है, ब्लड को सर्कुलेट करता है हमारे जो और सारे ओर्गन्स है वहाँ पर तो उसका काम है ब्लड को सर्कुलेट करना ब्रेन नाम की चीज है हमारे पास में ब्रेन का काम क्या है सोचना ब्रेन को एनरजी कहां से मिल रही है तो जो हार्ट ब्लड को पंप कर रहा है वह से एनरजी मिल रही है कि इन से बातों को कोई चैलेंज कर सकता है तो हम स्टेप बाई स्टेप सही तरीके से आगे बढ़ रहे हैं ना ठीक है इस नेचर की एक इंटेलिजेंस है जिसकी वजे से सारे काम अपने अप हो रहे हैं आपकी लाइफ में जो आपको खुद नहीं करनेप रह रहे है डीजेशन हो पारा है होता है आपल इस कितनी लोग health का डीजेशन काम करता है तर रहा है ना हाँच ब्रेथ ब्रेथ चल रही है सब ठीक है ना यह को रखा करो दूझ दूच को दूचे i waspo सोच के करते हो क्या सोच के परेथ चला रहा है अगर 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 की सोच को दे धिया जा girth भूल जाहोंगे प्रैथ लेड़ा अर्य को ग्वूल मैं अब कहा है या बड़िलाज को ठिकान लगा और क्या करो तो यह department किसका है यह जो heart pump हो रहा है इसकी वैसे blood circulate हो रहा है आपकी brain में जा रहा है brain बाकी के organs को control कर रही है नाखुन अपने आप भढ़ रहे है बाल अपने आप भढ़ रहे है height अपने आप भढ़ रही है सब कुछ अपने आप हो रहा है खाना खा रहे हो अपने आप ही digest हो रहा है यह सब कैसे हो रहा है क्या यह सोच करके हो रहा है महाँ पर क्या दिल की आवाज क्या दिमाग की आवाज कोई आवाज ही नहीं सब कुछ बिना आवाज के हो रहा है समझे मैंने क्या कहा है आवाज मतलब thought बिना सोचे यह सारे काम अपने आप हो रहे हैं इसको आप बोल सकते हो नेचर की इंटेलिजेंस तो अब ध्यान से समझो अब यह दिल की आवाज दिमाग की आवाज यह समतलब क्या हमारे अंदर कुछ इंफोमेशन फीड करी जाती है बच्पन से ही क्या विदाउट इंफोमेशन कें यू थिंक आपका दिल छोड़ो दिमाग भी क्या सोच सकता है बिना इंफोमेशन के यह सब फंड़मेटल इंटरेस्ट है आप लोगा है इसको बोलते है समझ लेना इसकी क्या इंपोर्टेंस है यह इसको आपको देखना आ गया तो बड़ा कमाल का कुछ हो सकता है फिर ऐसा माइंड होगा जो एपसलिटली क्लियर होगा सीधा क्लियरली देखेगा बिना किसी डाउट के बिना किसी कन्फूजन के तो यह जिसको आप सोचना बोलते हो वो किसके बेस पे होता है इन पांच संस के ठहुम कुछ अंदर फीट होता है वछ दिखता है कुछ सुनाई देता कैसे फीडना शुरू हुआ कुछ अल्फाबेट से लिखे ए B, C इसकी ऐसी फिगर होता है यह होता है यह फॉ जूम है यह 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 सब अंदर इसको information नहीं कहेंगे Google पे जो सर्च करते हैं, इसको क्या है? Information जो भी आप सोच रहे हो, that is on the basis of this information तो इसमें दिल और दिमाग को बीच में गुसाने के क्या ज़रत है You talk about passion, what is passion? Can you be passionate about something जिसके बारे में आपको कुछ पता ही नहीं है? जो सुना मैंने क्या बोला गए You see, I am passionate about whatever that thing is, maybe law तो अगर उस law के बारे में कुछ पता ही नहीं होता, को information नहीं नहीं होती है तो वहाँ पे passion का सवाल ही नहीं होता Can you be passionate about something जिसके बारे में कुछ पता ही नहीं है? किसी ऐसे career के बारे में जिसके बारे में आपको कुछ नहीं पता है Can you be passionate about it? तो पैशन कहां से पैदा होता है? Information Information जो अंदर फिरिड है क्या वो information complete information है या limited है? Limited है इस सच को देख पा रहे हो You think on the basis of information You feel on the basis of information Emotions on the basis of information अगर आपको ना बताया जाए कि यह जो सामने lady है यह आपकी maa है तो emotions कहां है? Memory चली जाए तो emotions कहां है? यादाश चली जाए आपके सर पे एक मारा जाए यादाश गही कहां है emotions? Emotions का ground क्या है? Thoughts का ground क्या है? देखते एकदम से thought आता है किसको देखते हो thought आता है उस thought का ground क्या है? Information जो past में आपने उससे related collect करी हुई है जो अंदर feed it है तो अब हमारे आगे बहुत बड़ा challenge आ रहा है अब हम act कैसे करें We can't act We can't think Without information और information जहां से भी आ रही है जो भी आपके अंदर feed it है वो सब उसके पीछे कहीं न कहीं किसी न किसी वा कोई selfish motive है कोई institute है वो आपको कह रहा है कि हमको join कर लो क्यों कर लो क्यों उनको आपकी पढ़ी है ऐसा लगता है आपको या उनके लिए आप सिरफ एक number हो कि हमारे institute में अब इतने number of students हो गए है इतने की हमारी sale हो गए इतने का जिया उनके लिए आप सिरफ एक नोटो का bundle हो कड़वा लगे हैं सुनने हैं लिए सच है समझे हैं और इस information की बेस बेस आपकरोगे कितनी मिठी मिठी बाते आपसे कर रहे हैं नो मैटर आपके mind के साथ कितना खेल रहे हैं इसको overthinking कहो इसको thinking कहो, so called thinking original thinking है कितने लोगे पास में इस दुनिया में सब second hand thinkers है thoughts में originality है कहां पर लाओ थुड़ा सथ दिमाग so your life our entire lives are driven by this information तब कैसे decisions ले अपनी life it's a very interesting question जी इससे जादा important और कोई question हो नहीं सकता है हमारी life में अब decision कैसे ले decision तो ले नहीं है ना अब आपे चाहे दिल की आवास को चाहे दिमाग की आवास को क्या दिल की और क्या दिमाग की for example, आपके साथ में बैठ जाओ चार दिन तक और आपको अच्छे अच्छे मिठी-मिठी कोई सपने दिखाता रहा हूं किसी particular career से related तो क्या वो आपका passion बन जाएगा चार दिन बाद या नहीं बनेगा उसको सुनते एकदम अच्छे से emotions नहीं आने लग जाएगा औरे यार यह बड़ा सही है मुझे तो यही करना है फाशन फोटोग्रफी के बारे में बताओं कि देखो यह लाइफ होती है, ऐसे होता है, ऐसे होता है यह होता है, एक्साइट हो जाओंगे पट क्या हो आपके लिए सही है शायद हाँ, don't say no, understand don't say no, how do you know हो सकता है, सही हो सकता है, ना हो अब क्या करें can we look at ourselves without this baggage of information, कि यह मैं हूँ, यह मेरी actual में strengths है, यह मेरी weaknesses है फिर वहाँ पर देखना होता है कि जो भी मेरी strengths है जो मेरी सबसे बड़ी strength है you must be having n number of strengths उसमें से आपने देखा, यह मेरी 4-5 strengths है, जो बड़ी कमाल की है, इनको मिला कर कि इन 4-5 strengths को मिला करके, क्या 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 करियर options है अगर यह आपने धंग से चूज किया सोच समझ करके, अच्छे से और वहाँ पर ने success को अचीव किया then there is a strong possibility life की जो और sides है because career and success is just a very small tiny part of life मैं लाई अगर यह है तो उसके एक चोटा काटे करियर success ही है और उसके अलावा जो कुछ है वो भी आपको नजर आने लग जाएगा then this whole information put together, जो unlimited information this would be like a dot in your existence तब आप इस पूरे universe में एक चोटी ची बोड़ी नहीं होगे यह जो दिख रही है इस चीशे में कि पूरा पूरा universe आपके अंदर होगा इस बात की ड़ देख पा रहे हो यह मैंने भी बोला तो है बट यह आपके लेग थौट है it will not be a thought but it's going to be a living reality for you in your day-to-day life तब यह जो होने का मतलब है यह जो आई हो आप यहापर वो पूरा होगा इसलाओ अरी बेष्ट, थैक्यों सब्सक्राइब पूरा थारी बेष्ट, थैक्यों सब्सक्राइब बेष्ट, शबस्ट, थैक्यों सब्सक्राइब है अर्ण